एक चीज मैं अपने मित्रों को, बिगिनर्स जो म्यूजिक प्रोड्यूसर्स हैं उनको बताना चाहता हूँ कि भाई जब आप म्यूजिक प्रोडक्शन करते हो और बेस लाइन की जब बारी आती है तो आप क्या करते हो, सिंपल कोड उठाते हो, उसके बेस नोट को कॉपी पेस्ट कर देते हो। ऐसा आपको नहीं करना है, मतलब ऐसा आपको हमेशा नहीं करना है। आपको ये चीज समझनी है कि अगर हमारा सॉन्ग थोड़ा सा अगर पेपी टाइप का है या फिर बॉलीवुड अकूस्टिक टाइप का है या फिर कवर है तो उसके अंदर बेस गिटार प्ले होता है, समझ रहे हो। तो बेस गिटार सीधा सीधा इस तरीके से नहीं प्ले होता, उसमें नोट्स चेंज होते हैं। चेंज होने का मतलब होता है कि हमें हर जगह हर सेक्शन के अकॉर्डिंग बेस लाइन को डिफर करना पड़ेगा, सेम कोड के नीचे वाले नोट नहीं लगाने। जैसे कि ये देखो यहाँ पे अगर वर्स चल रहा है मेरा, ये एक ट्रैक है, तो इस वाले ट्रैक के नीचे देखो ये जो बेस लाइन का पैटर्न है कैसा बना हुआ इस तरीके का सिंपल कोड, जबकि कोड सिंपल लग रही है, इस तरीके से चेंज नहीं हो रही है। तो यहाँ पे मैंने जो एक्स्ट्रा नोट ऐड कर रखी है जो आपको देखने में आ रहे हैं डिफरेंट पैटर्न्स। और ये यहाँ पे आता है म्यूजिक, तो म्यूजिक वाले पार्ट में देखो डिफरेंट बेस लाइन चल रही है। यहाँ पे आता है वर्स, अगला वर्स, तो इसमें अलग बेस लाइन चल रही है। यानी बेस लाइन का मतलब बेस के नोट्स अलग है, ये सिंपल सिंपल नहीं है। यहाँ पे कोड के अकॉर्डिंग जो है चेंजेस हो रहे हैं। यहाँ पे देखने में आ रहा होगा आपको थोड़ा कंजेस्टेड सा।